छत्तीसगढ़ की जलवायु में भिंडी की खेती हम आसानी से कर सकते हैं। भिंडी की खेती के लिए नम और गर्म जलवायु उपयुक्त होती है। इसके बीज के अंकुरण के लिए 27 से 30 सेंटीग्रेड तापमान होना चाहिए। किसान भाइयों को मैं ये बताना चाहती हूँ कि अपनी भूमि में कोई सा भी रासायनिक खाद या उर्वरक डालने से पहले मृदा परीक्षण अवश्य करा लें। ये परीक्षण हर जिला, परीक्षण केंद्र हर ज़िले में उपयुक्त उपलब्ध है, जहाँ जाके ये अपना मृदा परीक्षण करा सकते हैं। मृदा परीक्षण से हम यह हमें यह पता चलता है कि हमारी भूमि में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास और एवं अन्य सूक्ष्म पोषक तत्व की कितनी मात्रा उपलब्ध है, जिसके आधार पर हम हमारे हम हमको मृदा परीक्षण कराने से ये पता चलता है कि कितना उपलब्ध है और कितनी मात्रा में और आवश्यकता है, जिसके अनुसार हम उसमें अन्य उर्वरक डाल सकें। मृदा परीक्षण कराने के लिए गांव में आरईओ होते हैं, ग्रामीण कृषि विस्तार अधिकारी, उसके माध्यम से किसान भाई मृदा परीक्षण करा सकते हैं। तो जो सैंपल कलेक्ट करने का काम होता है, सैंपल कलेक्शन का, तो वो सैंपल कलेक्शन आरईओ के माध्यम से कराकर वे मृदा परीक्षण केंद्र भेजकर अपना मृदा का परीक्षण करा सकते हैं।
आज तो वसूली करके ही जाऊंगा। घनश्याम, अरे ओ घनश्याम।
वो तो स्कूल गए हैं।
हम्म स्कूल गया है। <laughs> अरे बहाना तो ढंग का बनाती।
हाँ लाला, मैं स्कूल ही गया था, फार्म स्कूल।
जहां किसानों को सिखाई जाती है खेतों में पैदावार बढ़ाने की हर बात, जैसे मिट्टी के हिसाब से सही खाद, बढ़िया बीज और जरूरत के मुताबिक कीटनाशक।
ताकि कम लागत में अधिक मुनाफा। ये पकड़ लाला, तेरा हिसाब साफ।
सहकारिता के बल पर विकास के लिए उठे कदम।
जन सहकार की ताकत लेकर आगे बढ़ते जाएं हम।
जन जन ने इस क्रांति में है विश्वास जगाया।
हम सब ने मिलकर विकास का परचम है फहराया।
दूर जहां सूरज उगता उस धरती से मैदानों तक,
हिम शिखरों की श्वेत बर्फ से हिंद महासागर तक,
श्वेत क्रांति हो, हरित क्रांति या ग्राम विकास की बात,
एकता ही धर्म हो अब चाहे दिन हो या रात।
कृषि मंत्रालय भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी।
अरे हरकू वाह, बीज, कीटनाशक और आज खाद भी। अरे इतना खर्चा कहाँ से?
अरे खर्च की चिंता किसे है, मेरे पास है ये किसान क्रेडिट कार्ड।
कारड?
अरे बैंकों द्वारा जारी इस कार्ड से किसान उसकी सीमा तक की रकम कभी भी बैंक से निकलवा सकता है और खेती बाड़ी की सामग्री कभी भी खरीद सकता है।
तो हरकू भैया एक कारड मेरे लिए भी।
किसान क्रेडिट कार्ड के लिए नजदीकी बैंक से संपर्क करें और पाएं ढेर सारे लाभ।
कृषि दर्शन के सभी दर्शकों को नमस्कार। साथियों, केंद्र शासन और राज्य शासन द्वारा किसानों के हित में बहुत सारी योजनाएँ चलाई जाती हैं, जिनका लाभ किसान भाई पूरी जानकारी न होने के कारण नहीं ले पाते हैं। ऐसी ही जान योजनाओं के बारे में हम आपको समय-समय पर जानकारी देते रहते हैं। आज भी कुछ ऐसी ही योजनाओं की जानकारी लेकर हम आपके समक्ष उपस्थित हुए हैं। इन योजनाओं के विषय में आपको जानकारी देने के लिए आज हमारे साथ हैं कृषि विभाग रायपुर से सहायक संचालक कृषि श्रीमती रेणुका बीरेंद्र कुर्रे। मैडम, आपका स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार मैडम, जय जोहार।
साथियों, अगर शासन की योजनाओं के विषय में आप कुछ जानना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं, तो आप हमारे टोल फ्री नंबर पर हमें फ़ोन कर सकते हैं। हमारा नंबर है एक आठ शून्य शून्य दो तीन तीन नौ चार एक आठ। आइए चर्चा की शुरुआत करें। मैडम, सबसे पहले हमारे किसान भाइयों को बताइए कि राज्य शासन और केंद्र शासन की कौन-कौन सी ऐसी योजनाएँ संचालित हैं जिससे हमारे किसान भाई लाभ ले सकते हैं।
जी मैडम, जो छत्तीसगढ़ राज्य है हमारा एक कृषि प्रधान राज्य है। यहाँ पे सत्तर प्रतिशत से अधिक आबादी किसी न किसी रूप से प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से कृषि पर ही आधारित है या उनका जीवन उस पर निर्भर करता है।
हम्म।
इसमें केंद्र शासन की तरफ से भी योजनाएँ संचालित हैं और बहुत सी योजनाएँ राज्य शासन की तरफ से भी संचालित हैं। राज्य शासन की तरफ से संचालित अति महत्वाकांक्षी योजनाएँ हैं जैसे गोधन न्याय योजना, राजीव गांधी किसान न्याय योजना, मिलेट मिशन, शाकंभरी योजना, किसान समृद्धि योजना, कृषक समग्र विकास योजना, ये सब हैं। और इसके अलावा केंद्र पोषित जो योजनाएँ हैं उसमें आत्मा योजना, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, आर के वी वाई, हरित क्रांति विस्तार योजना और फसल बीमा, राष्ट्रीय खाद्यान्न सुरक्षा मिशन योजना, ये सब सम्मिलित हैं।
जी जी जी। मैडम, इतनी जो आपने योजनाएँ बनाई बताई अभी, इन सभी योजनाओं का लाभ लेने के लिए किसान भाइयों को पंजीयन जरूर कराना पड़ता है।
जी। जी मैम।
तो पंजीयन की क्या प्रक्रिया है, कैसे हमारे किसान भाई इस योजना का लाभ ले सकते हैं?
जी, किसी भी योजना का लाभ लेने के लिए किसानों को पंजीयन कराना एक आवश्यक चरण मान के चलिए इसको, वो है।
जी।
और हर एक योजना के लिए अलग अलग पंजीयन कराना पड़ता था तो इससे किसानों का समय और संसाधन दोनों का अपव्यय होता था।
हम्म। जी जी।
उस चीज़ को रोकने के लिए उसके अलावा शासन की योजनाओं सही हितग्राही तक पहुँच सके, हितग्राहियों का दोहराव ना हो, इस सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए राज्य शासन के द्वारा एक सूचना प्रौद्योगिकी विभाग के द्वारा निर्मित पोर्टल का तैयार किया गया है।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
इस पोर्टल का नाम एकीकृत किसान पोर्टल है।
जी जी।
इसे इंग्लिश में यूनिफाइड एग्री फार्मर पोर्टल भी कहते हैं।
अच्छा। जी जी।
इस योजना के तहत, इस कार्यक्रम के तहत किसान जो हैं, राजीव गांधी किसान योजना, मुख्यमंत्री वृक्षारोपण योजना, मिलेट मिशन
हम्म हम्म। मैम पहले एक साथी का फ़ोन सुन लें।
जी।
हेलो हेलो।
हेलो।
नमस्कार, आप कौन बोल रहे हैं?
हाँ मैं भगत राम पटेल बोलत हूँ घुटकू बिलासपुर छत्तीसगढ़ ले।
जी पटेल जी, क्या पूछना चाहते हैं आप?
सबसे पहले तो आप मन ला डॉक्टर साहिबा ला आज के कार्यक्रम में राम राम जात है।
राम।
राम राम।
हाँ मैं ये जानना चाहता हूँ कि जिसे हमन का अ, चाहे केंद्र सरकार की योजना के हो या छत्तीसगढ़ सरकार की योजना के अगर कुछ लाभ लेना है
जी।
हम्म हम्म।
तो हमन ला कौन योजना के तहत कौन सा कागज़ कैसे तैयार करना है, काखर लंग संपर्क करना है, जेकर से जिन अच्छा अच्छा योजना है जेकर हम किसान जिन है लाभ ले सकें, एकरे बारे में जानना चाहत हैं।
जी।
जी भगत जी बोलिए।
जी जी। जी मैडम, पंजीयन के अलावा ये पूरी प्रक्रिया जानना चाहते हैं।
प्रक्रिया जी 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 जी।
जी।
पटेल जी आपका सवाल बहुत अच्छा है। मैं इसमें आपको बताना चाहूँगी कि शासन की कोई सी भी योजना रहे उसके लिए आपको पंजीयन तो कराना ही पड़ेगा। तो उसके लिए हर एक कृषि विभाग से जुड़ी हुई योजना है तो आपको आपके भूमि जो कृषि रकबा है उसकी कागजात क्लियर होने चाहिए आपके, जैसे आपका बी वन है, खसरा है, ये चीज़ें क्लियर रहेंगी। उसके अलावा आपका आधार, आपका बैंक पासबुक और आपका जोत की जो सीमा है, जैसे आप लघु कृषक हैं कि सीमांत कृषक हैं, ये सारी जानकारी आपको आपके आवेदन में देना पड़ता है।
जी।
आ, हर योजना का एक अलग आवेदन पत्र होता है, उसके लिए आपको आप अपने जो आपके संबंधित क्षेत्र के जो ग्रामीण कृषि विस्तार अधिकारी हैं, उद्यान विभाग में उद्यानिकी अधिकारी होते हैं, उनसे आप संपर्क करके आवेदन प्राप्त कर सकते हैं।
हम्म।
वो आपको इसके बारे में विस्तृत जानकारी देके आपका फॉर्म सही भरवा देंगे।
जी जी।
Thank you.
तो पंजीयन और बाकी ये प्रोसेस जो आपने बताया ये कंप्लीट करके योजना का लाभ किसान भाई ले सकते हैं।
जी। जी मैडम, जी।
जी मैडम, आपने बताया राजीव गांधी किसान न्याय योजना एक महत्वाकांक्षी योजना है।
जी। जी मैम।
इस योजना का हमारे किसान भाई किस तरह से लाभ ले सकते हैं और ये योजना क्या है?
जी, राजीव किसान न्याय योजना जो है वो किसानों को आर्थिक सहायता प्रदान करने के लक्ष्य से स्टार्ट किया गया था।
जी जी।
ये योजना जो है सन 2020 में स्टार्ट की गई थी।
हम्म हम्म।
इस योजना का मुख्य उद्देश्य यही है कि किसानों को जो वो उपज लेते हैं, जो फसल लेते हैं, उसका उन्हें पर्याप्त मात्रा में जो उनकी लाभ वाली राशि है वो उनको प्रदाय की जा सके, ये इसका मुख्य उद्देश्य है।
जी। जी। हम्म। हम्म, हम्म।
और इस योजना के तहत उनको अपना पंजीयन कराना पड़ता है, जिसको मैंने आपको बताया अभी कि एकीकृत किसान पोर्टल में आप इसका पंजीयन करा सकते हैं।
हम्म। जी, जी।
और इस योजना के लिए सभी कृषक जो हैं लाभान्वित हो सकते हैं।
हम्म, हम्म।
और इसके बारे में इसमें जो लाभ मिलते हैं किसान, हमारा जो छत्तीसगढ़ है वो धान प्रधान प्रदेश रहा है, तो धान को तो बढ़ावा देना ही है, पर धान के साथ साथ अन्य जो वैकल्पिक फसलें हैं उनको भी बढ़ावा देना है।
जी, जी। हम्म। जी, जी। मैडम एक और साथी का फ़ोन है।
जी।
हेलो, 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 नमस्कार, आप कौन बोल रहे हैं?
हाँ। नमस्कार। रुद्रेश्वर कुमार ध्रुव।
जी, क्या पूछना चाहते हैं आप?
बोर खनन के लिए क्या करना आवेद।
अच्छा मैडम, बोर खनन अगर ये करवाना चाहते हैं तो इन्हें कहाँ संपर्क करना होगा?
हाँ।
आपको बोर खनन कराना है तो उसके लिए योजना है, शाकंभरी योजना है और किसान समृद्धि योजना है, उसके तहत आप अपना पंजीयन करा सकते हैं और इसके लिए आपको शासन की तरफ से अनुदान भी प्राप्त दिया जाता है।
हम्म।
और जो शाकंभरी योजना है उसके तहत आप कूप खनन कराएंगे, उसके लिए आपको पच्चीस हज़ार दो सौ रुपये या फिर अधिकतम आपका पचास प्रतिशत लागत का वो आपको दिया जाता है।
हम्म। जी।
और अगर ये खनन सफल हो जाता है तो इस पे आपको आधे एचपी से लेके पाँच एचपी तक के पंप आप स्थापित करवा सकते हैं।
हम्म, हम्म।
उसके लिए आपको शासन पचहत्तर प्रतिशत तक का अनुदान देती है। यह योजना लघु व सीमांत कृषकों के लिए है।
जी, जी।
इसके अलावा किसान समृद्धि योजना जो है वो सभी किसानों के लिए है।
हम्म, हम्म।
इसके तहत शासन ने अपना निर्धारित करके रखा हुआ है, उसमें एस टी एस सी कृषकों के लिए तिरालीस हज़ार रुपये का प्रावधान है, ओ बी सी के लिए पैंतीस हज़ार रुपये का और सामान्य कृषकों के लिए पच्चीस हज़ार रुपये का अनुदान है।
हम्म। जी, जी।
इसके लिए आप अधिक संपर्क करें अपने क्षेत्र के आर से, वो आपको इसके बारे में विस्तृत जन जानकारी दे देंगे।
जी मैडम, इस प्रश्न से पहले हम चर्चा कर रहे थे कि राजीव गांधी किसान न्याय योजना से हमारे किसान भाइयों को कितनी वित्तीय सहायता मिल सकती है?
धन्यवाद। जी जी। राजीव गांधी किसान न्याय योजना में जो किसान पहली बार पंजीकृत हो रहे हैं और जिन्होंने जो धान का फसल लेते हैं, धान के अलावा वृक्षारोपण है, उद्यानिकी है, दलहन तिलहन ये फसल ले रहे होते हैं, तो उन्हें नौ हज़ार रुपये प्रति एकड़ के दर से आदान सहायता दी जाती है।
हम्म, हम्म। हम्म। जी, जी। जी, जी। अच्छा। जी, जी।
लेकिन यदि किसान पिछले खेत में धान लगाए थे और उसका एमएसपी में उन्होंने विक्रय किया हुआ है और वो अपना फसल परिवर्तन करना चाहते हैं, जिसमें उद्यानिकी, वृक्षारोपण, गन्ना, दलहन, तिलहन, मक्का ये सारी चीज़ें सम्मिलित हैं, वहाँ उन्हें दस हज़ार रुपये प्रति एकड़ के दर से अनुदान सहायता दी जाती है।
जी, जी। हाँ जी, अच्छा। हम्म, हम्म। जी। अच्छा। जी, जी।
जी मैम।
मैम, ये जो 2023 है ये मिलेट वर्ष घोषित किया गया है, तो मिलेट मिशन जो चलाया जा रहा है, क्या है ये मिलेट मिशन और इससे हमारे किसान भाई किस तरह से लाभान्वित हो सकते हैं?
जी। जी मैम।
मिलेट मिशन इस वर्ष को 2023 को अंतर्राष्ट्रीय मिलेट वर्ष के रूप में मनाया जा रहा है, पर राज्य में 2021 से मिलेट मिशन योजना को लागू कर दिया गया है।
जी। जी, जी, जी।
मिलेट मिशन योजना का मुख्य उद्देश्य जो हमारे आदिवासी भाई हैं, कृषक भाई हैं, उनके आर्थिक सहायता उनको पहुंचाना इसका मुख्य मकसद है, जिसमें कोदो, कुटकी, रागी इन फसलों के लिए अनुदान दिए जा रहे हैं।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी, जी।
और हमारा जो छत्तीसगढ़ है वो पहला ऐसा राज्य है जो कोदो, कुटकी और रागी के लिए समर्थन मूल्य पे उनकी खरीदी कर रहा है।
अच्छा।
और मैं आपको बताना चाहूँगी कि कोदो कुटकी के लिए तीन हज़ार रुपये प्रति क्विंटल और रागी के लिए तैंतीस सौ सतहत्तर रुपये प्रति क्विंटल की दर से खरीदी कर रहे हैं।
जी, जी। अच्छा।
और मिलेट जो है वो बहुत ही गुणकारी फसल है भी कह सकते हैं इसको, क्योंकि इसमें फाइबर, न्यूट्रिशन जो है सारे, मतलब प्रोटीन का, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, ये सारी चीज़ों से ये भरपूर है।
जी, जी, जी। हम्म, हम्म। जी, जी।
तो इसका उपयोग करके हम अपने पोषण स्तर को भी बहुत सुधार सकते हैं।
जी, जी।
जी।
हम छत्तीसगढ़ में गौ पालक बहुत हैं।
जी।
गौ पालकों के लिए कृषि विभाग की कोई योजना है जिससे वो लाभ ले सकें?
बिल्कुल है मैडम। गौ पालकों के लिए गोधन न्याय योजना छत्तीसगढ़ की अति महत्वाकांक्षी योजनाओं में शामिल है।
अच्छा।
यह योजना इतनी सफल है कि इसका राष्ट्रीय स्तर पे भी इसको सराहना प्राप्त हो चुकी है। कई सारे सम्मान इसके लिए, पुरस्कार भी हमको मिल चुके हैं।
हम्म, हम्म। जी, जी।
मैं इसमें बताना चाहूँगी जो जानवर खुले में घुमा करते थे उन उनको और जो गोपालक हैं उनकी आय में वृद्धि करने के लिए इस योजना का प्रारंभ किया गया था।
हम्म। हम्म।
इस योजना के अंतर्गत जो किसान हैं, जो हितग्राही हैं, गौपालक जो हैं, वो अपने गोबर को दो रुपये प्रति किलो के दर से यहाँ पे विक्रय कर सकते हैं गोठान समितियों में।
जी। हम्म, हम्म। जी, जी। जी, जी, जी।
और इनसे, इनके द्वारा, इनसे जो क्रय किया हुआ गोबर है उसका वर्मी कंपोस्ट के रूप में रूपांतरण किया जाता है गोठान समिति के द्वारा।
हम्म। जी, जी।
इसके अलावा जी जी
मैम पहले हम एक साथी का फ़ोन सुन लें। हेलो। हेलो।
हाँ नमस्कार मैम।
नमस्कार, आप कौन बोल रहे हैं?
जी मैं अभिषेक गुप्ता बोल रहा हूँ मैम कबीर धाम से।
जी पूछिए, क्या पूछना चाहते हैं आप?
मैम वो सौर सुजला योजना है उसी के बारे में पूछना था कि क्या क्या करना पड़ेगा उसको लगवाना है खेत में तो।
अच्छा मैम बताइए।
जी। गुप्ता जी, आप सौर सुजला योजना का लाभ उठाना चाहते हैं, बड़ी अच्छी बात है। इसके लिए आपको क्रेडा विभाग से संपर्क करना पड़ेगा, क्योंकि अब ये सारी चीज़ें उनके द्वारा और कृषि यंत्र यंत्री के द्वारा वहाँ से उपलब्ध कराया जाता है। तो एक बार आप उस कार्यालय में जाके इसकी विस्तृत जानकारी प्राप्त कर लीजिएगा। धन्यवाद।
जी मैडम, आप बता रही थी गौ पालकों के लिए जो गोधन न्याय योजना शुरू की गई है उसके बारे में।
जी, तो मैं वही बता रही थी मैम आपको कि दो रुपये किलो गोबर खरीद के उसको वर्मी कंपोस्ट में कन्वर्ट करके आ, किसानों को ही उसको वितरित किया जा रहा है ताकि भूमि की उर्वरा शक्ति को बढ़ाया जा सके और जैविक खेती को भी हम बढ़ावा दे दे पाएँ इसके लिए।
हम्म। बढ़ाया जा सके। जी, जी।
और जो कंपोस्ट है उसको आठ रुपये प्रति केजी के दर से उसका विक्रय किया जाता है।
जी, जी।
गोठान समिति के माध्यम से हम वहाँ से उठा सकते हैं और ये कृषि ऋण इनपुट में इसको शामिल किया गया है।
हम्म, हम्म। जी, जी।
इसके अलावा गौमूत्र की भी खरीदी की जा रही है जो चार रुपये प्रति लीटर की दर से खरीदा जा रहा है।
हम्म। जी, जी।
इसे कीटनाशक के रूप में और पौधवर्धक औषधि के रूप में भी इसका प्रयोग किया जा रहा है।
रूप में, हम्म। जी, जी, जी।
इसके अलावा जो गौ खा कंपोस्ट है या गोबर है उसको प्रसंस्कृत भी किया जा रहा है, जिससे कि गोबर के गमले बनाए जा रहे हैं, दिया बनाया जा रहा है, लकड़ी बनाई जा रही है।
हम्म।
अभी काफ़ी ट्रेंड में चल रहा है पेंट, गोबर से पेंट बनाया जा रहा है जिसकी काफ़ी सराहना प्राप्त हो रही है।
जी, जी, जी। हम्म।
जिसमें गोबर जो है एक एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है उसमें, तो उसकी अगर हम पेंट करते हैं तो हमारा घर जो है वो कीटों से मुक्त रहता है, एंटीबैक्टीरियल रहता है, तो एक तरीके से हमारे लिए बहुत सुरक्षित भी है और पर्यावरण के लिए हितकर भी है।
हम्म। जी, जी। हम्म। हम्म, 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 हम्म। जी। जी, जी।
धन्यवाद।
मैडम, इन दिनों देखा जा रहा है शिक्षित बेरोजगारों की संख्या बहुत बढ़ रही है।
जी।
शासन तो इस विषय में बहुत प्रयास कर रही हैं, लेकिन कृषि विभाग के द्वारा या राज्य शासन के द्वारा और भी कोई ऐसी योजनाएं चालू की जा रही हैं जिससे कि हमारे जो ग्रामीण कृषि से संबंधित बेरोजगार हैं उनको रोजगार मिल सके।
जी। जी जी बिल्कुल, अ, क्योंकि युवा किसी भी अ, अर्थ के अर्थशास्त्र के मेन थी रीढ़ की हड्डियाँ होती हैं, तो उनका ख्याल रखना तो ज़िम्मेदारी बनती है।
हम्म।
उस हिसाब से शासन ने कृषि सेवा यंत्र स्थापना नामक एक कार्यक्रम संचालित है।
हम्म। अच्छा। हम्म, हम्म।
उसके तहत जो कृषि स्नातक हैं और कृषि अभियं अभियांत्रिकी में जिन्होंने स्नातक किया है वो युवाएँ कम से कम पाँच सदस्यीय स्व सहायता समूह, पंजीकृत सहकारी समिति और कोई कृषि उद्यमी इंडिविजुअल भी इसके लिए पात्र हो सकते हैं।
जी, जी। हम्म, हम्म। जी, जी। अच्छा। हम्म। जी, जी।
और इसके लिए उन्हें संभागीय संयुक्त संभागीय कृषि यंत्री कार्यालय में संपर्क करना होगा।
हम्म, हम्म।
और इसके लिए शासन के द्वारा जो अनुदान दिए जा रहे हैं उसके बारे में बता देती हूँ।
हम्म।
सामान्य क्षेत्र के अगर युवा इसके लिए अप्लाई करते हैं तो उन्हें अगर वो 25 लाख रुपए तक का कृषि यंत्र खरीदते हैं और किराए पे देना चाहते हैं तो उन्हें 10 लाख रुपए का अनुदान दिया जाता है।
जी, जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। अच्छा।
और अगर उपयोजना क्षेत्र के कृषक इसके लिए आवेदन करते हैं तो 25 लाख तक के कृषि यंत्र क्रय करने पे 10 लाख रुपए का अनुदान और 15 लाख रुपए के कृषि यंत्र खरीदी पर उन्हें साढ़े सात लाख रुपए का अनुदान दिया जाता है।
हम्म। अच्छा। अच्छा, अच्छा।
जी।
मैडम, ये एक तो ये गर्मी का समय है, इस समय वैसे ही पानी की कमी हो जाती है और किसान भाइयों के लिए ये सबसे बड़ी समस्या होती है सिंचाई के साधन उपलब्ध होना।
जी। जी। जी।
तो शासन के द्वारा सिंचाई साधनों के विस्तार के लिए और उन उसको बढ़ावा देने के लिए कोई योजनाएं हैं क्या?
जी जी जी। सिंचाई जो है कृषि का अभिन्न अंग है, तो कृषि तभी संभव है जब सिंचाई के साधन हमारे किसानों के पास पर्याप्त हों।
हम्म। हम्म।
वैसे तो जो कृषि छत्तीसगढ़ की कृषि है वो मुख्यतः वर्षा आधारित पर ही चलती है, लेकिन उसके अलावा भी शासन के द्वारा कुछ योजनाएँ चलाई जा रही हैं जिसके बारे में बताना चाहूँगी आपको।
जी। हम्म।
शाकंभरी योजना है जो लघु और सीमांत कृषकों के लिए तैयार की गई है। इस योजना के तहत कूप खनन व पंप प्रतिस्थापन के लिए उन्हें अनुदान दिया जाता है।
जी जी। हम्म हम्म। अच्छा।
कूप खनन के लिए उन्हें पच्चीस हज़ार दो सौ रुपये या उनकी वास्तविक लागत का पचास प्रतिशत जो भी कम हो वो देते हैं।
जी जी। अच्छा। जी जी। हम्म।
यह जो कीमत है वो भूमि के प्रकार और कूप के आकार के ऊपर निर्भर करता है।
अच्छा।
इसके अलावा जब खनन हो जाए तो फिर इसमें आधे एचपी से लेके पाँच एचपी तक के विद्युत पंप, डीजल पंप या सबमर्सिबल पंप प्रतिस्थापन के लिए भी सरकार अनुदान देती है, जो उनकी वास्तविक लागत का पचहत्तर प्रतिशत या फिर सोलह हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपये अनुदान अधिकतम जो है वो दे रहता है।
हम्म। हम्म हम्म। जी जी। जी जी। जी जी।
इसके अलावा किसान समृद्धि योजना में भूमिगत जल का प्रयोग करने के लिए बढ़ावा दिया गया है।
जी जी।
इसमें और पंप प्रतिस्थापन के लिए भी इसमें दिया जाता है।
जी।
इसमें जो एस टी एस जी जी।
जी। एक फ़ोन है मैडम, सुन लेते हेलो। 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 शायद हमारा संपर्क कट गया है, आप अपनी बात जारी रखें।
जी जी। मैं किसान समृद्धि योजना के बारे में बता रही थी।
हम्म।
उस योजना के तहत में किस किसानों को जो अनुसूचित जाति जनजाति वर्ग के किसान हैं उनके लिए तिरालीस हज़ार रुपये का अनुदान है और पिछड़ा वर्ग किसानों के लिए पैंतीस हज़ार रुपये का अनुदान है और जो सामान्य कृषक हैं उनके लिए पच्चीस हज़ार रुपये का अनुदान दिया जाता है।
जी जी जी। हम्म। जी जी।
इसके अलावा केंद्र से प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना भी संचालित है।
जी जी। हम्म। हम्म।
इस योजना के तहत लघु सीमांत कृषकों को पचहत्तर प्रतिशत का अनुदान और अन्य किसानों को पच्चीस प्रतिशत का अनुदान दिया जाता है।
जी। जी जी।
जी।
मैम, पारंपरिक खेती जो हमारे किसान भाई करते हैं उनको बढ़ावा देने के लिए हमारे शासन की क्या योजनाएँ हैं?
जी। जी जी। छत्तीसगढ़ जो है वो बस जंगल बहुत ज़्यादा है यहाँ पे, तो इसीलिए जैविक खेती हमारे यहाँ बहुत पुरातन समय से की ही जा रही है।
जी जी। जी जी।
और इसी चीज़ को बढ़ावा देने के लिए शासन के द्वारा राज्य स्तरीय से जैविक खेती मिशन योजना संचालित है और केंद्र स्तर से परंपरागत कृषि विकास योजना संचालित है।
हम्म। जी। जी जी।
जैविक खेती, इन दोनों ही जो योजनाएँ हैं उसका मुख्य उद्देश्य जैविक खेती को बढ़ावा देना है, भूमि की उर्वरकता को बढ़ा बनाए रखना है और रासायनिक उर्वरकों पे निर्भरता को कम करना है।
अच्छा। जी जी।
जैविक खेती मिशन में क्लस्टर का चयन किया जाता है और उस क्लस्टर के अंदर आने वाले सारे किसान जो होते हैं उसके हितग्राही हो सकते हैं।
हम्म। अच्छा।
इस योजना के तहत फसल प्रदर्शन का प्रावधान है जो कि दस हज़ार रुपये प्रति एकड़ की दर से अनुदान दिया जाता है किसानों को।
जी, जी। जी।
विभिन्न प्रकार के प्रशिक्षण कराए जाते हैं किसानों को ताकि वो नए जो इनोवेशन है, जो खोज है या तकनीक है उसके बारे में जान सकें।
हम्म, हम्म। जी। हम्म।
उसके लिए उन्हें दो से दस दिन के प्रशिक्षण पे लेके जाया जाता है, प्रशिक्षण और भ्रमण पे।
जी, जी।
ये जिला स्तर पे होते हैं, राज्य स्तर पे होते हैं और राज्य के बाहर भी उनको लेके जाया जाता है।
हम्म। अच्छा।
इसके अलावा बीज वितरण भी किया जाता है उनको, उसके लिए जैसा भी योजना के गाइडलाइन में प्रावधान है उसके हिसाब से उनको अनुदान दिया जाता है।
जी। जी, जी।
और समय-समय पर प्रतिवर्ष आयोजन करने का इस किसान मेला, जैविक किसान मेला या सम्मेलन आयोजन करने का जिला स्तर पे या प्रदेश स्तर पे आयोजन करने का प्रावधान है।
हम्म। अच्छा। जी, जी।
जी।
मैडम, केंद्र शासन की एक महत्वाकांक्षी योजना है आत्मा योजना।
जी।
क्या है ये योजना और इससे हमारे किसान भाई किस तरह से लाभ ले सकते हैं?
जी, जी। छत्तीसगढ़ चूँकि कृषि प्रधान है राज्य है और हमारे किसान किसान कृषि पे ही ज़्यादा निर्भर करते हैं, तो शासन की ये मंशा थी कि किस कृषि के साथ-साथ वो अन्य योजनाओं को भी या अन्य कार्यों को भी सम्मिलित करते हुए, जैसे कि उद्यानिकी, पशुपालन, रेशम पालन, बकरी पालन, वन, ये सारी चीज़ों को सम्मिलित करते हुए अपने आय में वृद्धि करें और किसानों का समग्र विकास हो सके, इस पर्पज़ से इस योजना को प्रारंभ किया गया था।
हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी, जी। हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
यह योजना हमारे प्रदेश के समस्त जिलों में संचालित है।
हम्म, हम्म।
इस योजना के बेहतर क्रियान्वयन के लिए संविदा पे कर्मचारियों को भी नियुक्त किया गया है और प्रोजेक्ट डायरेक्टर के रूप में हमारे ज़िले के उप संचालक कृषि कार्यरत हैं और संविदा में एटीएम, बीटीएम होते हैं।
जी, जी। अच्छा।
हर गांव, दो गांवों के बीच में एक फार्मर फ्रेंड की भी नियुक्ति की गई है।
अच्छा, जी।
और इस योजना के तहत भी पहले किसानों को शैक्षणिक भ्रमण और अन्य भ्रमण पे ले जाया जाता है जो दो से दस दिन के लिए रहता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
विकासखंड स्तर पे भी उनको भ्रमण कराते हैं, जिला स्तर पे भी भ्रमण कराया जाता है और अंतर राज्यीय भ्रमण भी कराया जाता है।
जी। जी, जी। अच्छा।
इसके अलावा किसानों को प्रदर्शन के लिए अनुदान की रहता है।
हम्म, हम्म।
क्रॉप वाइज और यो विभाग के हिसाब के अनुसार इनको तीन हज़ार से छः हज़ार रुपये प्रति हेक्टेयर के हिसाब से उनको, सॉरी पॉइंट हाँ हेक्टेयर के हिसाब से उन्हें अनुदान दिया जाता है।
जी। जी, जी। जी, जी, जी।
इसके अलावा कौशल क्षमता का विकास करने के लिए प्रत्येक विकास खंड में बीस समूहों को
विकास करने के लिए। जी, जी, जी।
पाँच हज़ार रुपये के दर से उनको अनुदान दिया जाता है।
अनुदान दिया जाता है। मैडम मैडम आप हमारे स्टूडियो में आई, आपने हमारे किसान भाइयों को बहुत उपयोगी जानकारी दी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी। Thank you. Thank you ma'am, धन्यवाद।
साथियों, नया विषय नई जानकारी के साथ हम फिर आपसे हाजिर होंगे। अभी आज्ञा दीजिए, नमस्कार।